हाय दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ, moonglet. चलिए इसे बताते हैं कैसे बनता है। इसके लिए मैंने लिया है एक कप के करीब moong dal और इसे मैं पानी में डाल के इसे सोक करके ओवरनाइट रख देती हूँ ताकि ये अच्छे से फूल जाए। ये देखिए काफ़ी बड़े बड़े भी हो गए हैं ये moong dal. तो अब हम इसे इसका पानी निकाल लेना है और इसे अभी हम पीस लेना है। ये moong dal मैं मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेना है, है और अब जाएगा इसमें हाफ टी स्पून हाफ कप के करीब दही। आ, दही से क्या होता है ना, ये जो मूंग moonglet है वो काफ़ी फ्लफी बनता है। तो इसे अब हम अच्छे से पीस लिए। ये देखिए, ये ना ज़्यादा हल्का मैंने पतला पिसा है। और अब जाएगा इसमें हाफ कप के करीब सूजी और हाफ कप के करीब बेसन। अब हम इन सारी चीज़ों को अभी हम अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ये moonglet काफ़ी प्रोटीन भरा और हेल्दी होता है। तो अब हम इसे अच्छे से ढक के रख देते हैं एक दो घंटे के लिए। उसके बाद अब हम इसकी चटनी बना लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मिर्ची मैंने लिया और दो तीन लहसुन की कलियाँ मैंने भुनी हुई ली थी, जो मैंने मूंगफली के साथ भून के रखी थी। अब मूंगफली मैंने लिया हाफ कप के करीब और हाफ कप के करीब फूटी हुई चना दाल। ये चना दाल आपको मार्केट में मिल जाएगी छिलका उतरा हुआ। अब जाएगा नमक और स्वाद अनुसार थोड़ा सा जीरा और यहाँ पे बारीक कटा हुआ मैंने कच्चा नारियल लिया है। और अब जाएगा इसमें पानी, आ, थोड़ा सा मैंने पानी यूज़ किया है इसमें। और अब हम इसे धीरे धीरे करके पीसेंगे। ये मेरी चटनी देखिए तैयार हो गई है कम्प्लीटली। तो अब एक पैन में अब हम ऑयल गर्म करेंगे और इसमें ये देखेंगे ये गर्म हो गई है मेरी ऑयल, मैंने यहाँ चेक कर लिया। और अब जाएगा जीरा, आ, उसके बाद जाएगा राई और अब जाएगा इसमें आ, थोड़ा सा मिर्ची, हरी मिर्ची और थोड़ा सा कड़ी पत्ता। और अब ये हल्का अच्छे से ब्राउन हो जाए उसके बाद अब हम इस थोड़ा सा ये हम तड़का चटनी में निकाल दिए और बाकी तड़का हम यहाँ पे रहने दिए हैं। और चटनी को हम अच्छे से मिला लिए और ये मेरी चटनी को अब हम साइड कर लेते हैं। और अभी पेन में आधा तड़का निकालने के बाद मैंने प्याज डाल दिया, गाजर डाला और बारीक कटा हुआ, और उसके बाद जाएगा बारीक कटा कैप्सिकम, बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी। आप चाहे तो अपने अनुसार यहाँ सब्जियाँ आप ले सकते हैं, बट मैंने इन तीन चारों चीज़ों का यूज़ किया है। और अब अब हम जो बैटर मैंने साइड करके रखा था, ये देखिए इस ये बैटर थोड़ा गाढ़ा हो गया, तो अब हम थोड़ा पतला करेंगे ताकि अच्छा इसका टेक्सचर आ जाए। तो अब थोड़ा मैंने पानी इसमें डाल दिया और थोड़ा सा जाएगा सोडा और अब इसमें जाएगा जो मैंने सब्जियाँ भून के रखी थी उसे अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम हमें बैटर को फिर से अच्छे से हमें मिला मिला लेना है। ये moong dal में ना, ये moonglet में ना आप मन चाहे सब्जियों का यूज़ कर सकते हैं, हैं जिससे ये काफ़ी हेल्दी हो और अच्छा। और अब हम तावा यहाँ गर्म कर लेते हैं और तावा में अब हम डब्बू की डब्बू या चम्मच के साथ ऐसे बैटर को लेके गोल गोल करेंगे और थोड़ा मोटा चिल्ला बनाएंगे इसका। ये देखिए तो अब ये, अब हम इसे फैला देंगे चारों तरफ से आ, पेन में। और अब हम धीरे इसका ताव ना, हम गैस का ताव हमें धीरे धीमा रखना है, ताकि ये जब मोटा मोटा चिल्ला बनाते हैं ना तो ये पकता नहीं है। तो अगर आप आँच धीमा रखेंगे तो ये स्लो आंच में अच्छे से पक जाएगा। और आप दोनों ओर से इसे सेक के हमें पका लेना है। और अब दोनों ओर से इसमें ऑयल हल्का हल्का डाल दीजिए ताकि ये थोड़ा क्रंची बन जाए और टेस्टी भी बन जाए। ये देखिए, ये मेरी मूंग दाल का moonglet का moonglet तैयार हो गई है। आप इसके साथ धनिया की भी चटनी बना सकते हैं, टमाटो की चटनी वगैरह भी बना सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा लगेगा आपको इसके साथ। और अब इसे हम अच्छे से कट कर लेते हैं। ये मैंने, आप किसी भी साइज़ में कट कर सकते हैं। ये मैंने फोर्थ भाग इसका कर दिया है। और आप अब हम इसे सर्व करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिए हैं पेन और यहाँ पे मैंने लिया प्लेट और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। अगर आपको मेरी moonglet की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अब इसके साथ आप चटनी के साथ ये नारियल की चटनी के साथ खाइए, धनिया की चटनी के साथ खाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये बहुत ही प्रोटीन भरा और बहुत ही हेल्दी होता है। Thank you.